Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका DreamKBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मुगल साम्राज्य से संबंधित मुगल साम्राज्य के इतिहास के पूरे 100 100 क्वेश्चन से भी ज़्यादा क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह चैनल DreamKBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका उत्तर है बाबर था मुगल वंश का संस्थापक और प्रथम शासक। क्वेश्चन नंबर टू, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? गुजरात विजय की याद में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? तो इसका उत्तर है बुलंद दरवाजा का निर्माण कराया था गुजरात विजय की याद में अकबर ने। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? तो इसका उत्तर है जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी। अगला question very very important question है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो इसका उत्तर है 21 अप्रैल 1526 में हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध। Question number five, grand trunk road का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका उत्तर है शेरशाह सूरी ने करवाया था ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? तो इसका उत्तर है शेरशाह सूरी ने बनाया था पटना को प्रांतीय राजधानी। क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन सा मकबरा दूसरा ताजमहल कहलाता है? तो इसका उत्तर है बीबी का मकबरा दूसरा ताजमहल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एट, अकबर के ने दीन इलाही कब प्रारंभ किया था? अकबर ने दीन ए इलाही कब प्रारंभ किया था? तो इसका उत्तर है पंद्रह सौ बयासी, फिफ्टीन एटी टू में प्रारंभ किया था अकबर ने दीन ए इलाही। क्वेश्चन नंबर नाइन, मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो इसका उत्तर अर्जुमंद बानो बेगम था मुमताज महल का असली नाम। क्वेश्चन नंबर टेन, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? तो इसका उत्तर औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस इतिहासकार ने शाहजहाँ के शासनकाल में मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो इसका उत्तर ए एल श्रीवास्तव ने कहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मुगल साम्राज्य की राजभाषा कौन सी थी? तो इसका उत्तर है फारसी थी मुगल साम्राज्य की राजभाषा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मुगल चित्रकारी ने किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष प्राप्त किया था? तो इसका उत्तर है जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकारी ने चरमोत्कर्ष प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? तो इसका उत्तर अबुल फजल ने अकबर की जीवन कथा लिखी थी।
क्वेश्चन नंबर 15, 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी? तो इसका उत्तर है लोदी वंश के शासक को परास्त, इब्राहिम लोदी को परास्त करके मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी बाबर ने 1526 में। क्वेश्चन नंबर 16, मयूर सिंहासन तख्त ए ताउत पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो इसका उत्तर है मोहम्मद शाह रंगीला था, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह। क्वेश्चन नंबर 17, मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार था। तो इसका उत्तर दसवंत था, मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार। क्वेश्चन नंबर 18, अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक भाग का प्रमुख था। तो कौन था? मीर बख्शी था। क्वेश्चन नंबर 19, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया था? तो इसका उत्तर है अकबर ने प्रारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर 20, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के किस घराने से स्थापित किया था? तो इसका उत्तर है कछवाहों से स्थापित किया था अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध। क्वेश्चन नंबर 21, औरंगजेब ने दक्षिण में किन दो राज्यों पर विजय प्राप्त की थी? तो इसका उत्तर है गोलकुंडा एवं बीजापुर पर विजय प्राप्त की थी औरंगजेब ने। क्वेश्चन नंबर 22, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो इसका उत्तर है गुलबदन बेगम ने लिखा, लिखा था हुमायूं नामा। क्वेश्चन नंबर 23, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? तो इसका उत्तर है, अ, दिल्ली में है हुमायूं का मकबरा। क्वेश्चन नंबर 24, अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका उत्तर है राणा प्रताप को अपने अधीन लाना। हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य था। क्वेश्चन नंबर 25, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो इसका उत्तर 1576 ईस्वी में लड़ा गया था हल्दी घाटी का युद्ध। क्वेश्चन नंबर 26, सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो इसका उत्तर है अकबर के शासनकाल में सु-, सुविख्यात थे सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा। अगला क्वेश्चन, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो इसका उत्तर मोहम्मद, मोहम्मद, अ, हुसैन को जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था। क्वेश्चन नंबर 20, सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट था। तो कौन था? तो अकबर था सती प्रथा प्रति भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट। क्वेश्चन नंबर 29, शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ है? तो इसका उत्तर है सासाराम में है शेर शाह सूरी का मकबरा। दोस्तों इस वीडियो में पूरे 100, 100 क्वेश्चन से भी ज़्यादा क्वेश्चन कवर किए हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों यहाँ पे जैसे जैसे आप आगे आगे जाएंगे वैसे वैसे थोड़े टफ टफ थोड़े हार्ड हार्ड क्वेश्चन आते रहेंगे और वीडियो में अंत तक बने रहे। 100 क्वेश्चन से भी ज़्यादा क्वेश्चन इस वीडियो में है, 124 क्वेश्चन कवर किए हैं मैंने। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपकी आने वाली एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। इससे पहले की जो 20 साल के गवर्नमेंट एग्जाम में जो बार बार पूछे गए वही क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। कुछ क्वेश्चन आपको हार्ड लगे, थोड़े टफ लगे तो उसकी नोट बना दीजिए, साथ में लिखते जाइए। एक बार आप लिख दोगे तो आपको अच्छे से याद रह जाएगा। तो कृपया नोट बना बनाते जाइए। जो भी आप पढ़ते हो, जो भी लिखते हो, उसमें कुछ आपको टफ लगता है, थोड़ा हार्ड लगता है, तो उसको अच्छे से लिख दीजिए। और जो भी आप लिखते हो, जो भी नोट बनाते हो, एग्जाम के कुछ दिन पहले उसको पढ़ लीजिए ताकि आपको एग्जाम के टाइम में अच्छे से याद रह जाएगा, एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 30, शेरशाह ने असरफी रुपया दाम नामक नए सिक्के चलवाए थे। वे जिन धातुओं से बने होते थे वे है तो सोना, चांदी और तांबा से बने होते थे। क्वेश्चन नंबर 31, शेरशाह को उसके पिता हसन खान ने एक जागीर के प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया था। वह जागीर थी, दूसरे उत्तर सहसाराम थी। क्वेश्चन नंबर 32, शेरशाह के बचपन का नाम क्या था? तो इसका उत्तर है फरीद खां था शेरशाह के बचपन का नाम। क्वेश्चन नंबर 32, शेरशाह की महानता का द्योतक क्या है? तो इसका उत्तर है प्रशासनिक सुधार है शेरशाह की महानता का द्योतक। क्वेश्चन नंबर 34, शेरशाह ने असरफी रुपया दाम नामक नए सिक्के चलवाए, वे किन धातुओं से बने होते थे? वे है सोना, चांदी और तांबा से बने होते थे। क्वेश्चन नंबर 35, छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था? यहाँ पे हस्तांतरित क्षमा चाहते हैं। तो इसका उत्तर पुरंदर, पुरंदर की संधि के द्वारा छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगलों को, अ, किलों के में, अ, मुगलों के किलों को हस्तांतरित किया था। क्वेश्चन नंबर 36, शाहजहाँ ने किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? तो इसका उत्तर आगरा शहर में मोती, मोती मस्जिद बनवाई थी शाहजहाँ ने। क्वेश्चन नंबर 37, शाहजहाँ ने किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? आगरा शहर में बनाई थी। क्वेश्चन नंबर 38, शाहजहाँ के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो पीटर मूडी भारत आया था। यहाँ पे पीटर मूडी है, तो शाहजहाँ के काल में यूरोपीय यात्री जो भारत आया था। क्वेश्चन नंबर 39, किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफगान विधवा सबको काबुल ले गई और वही एक बाग में दफनाया? तो इसका उत्तर है बाबर को। क्वेश्चन नंबर 40, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो इसका उत्तर है औरंगजेब को आलमगीर या जिंदा पीर कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर 41, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ था? तो इसका उत्तर औरंगजेब का दो बार राज्य राज्याभिषेक हुआ था। क्वेश्चन नंबर 42, किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया था? तो इसका उत्तर औरंगजेब ने जजिया नामक कर पुनः लगाया था। क्वेश्चन नंबर 43, किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? तो इसका उत्तर है जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी। क्वेश्चन नंबर 44, किस मुगल बादशाह को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था? तो इसका उत्तर है शाह आलम द्वितीय को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था। क्वेश्चन नंबर 45, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? तो औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। किस मुगल बादशाह के दुर्भाग्य पर व्यंग्य करते हुए लेनपुल ने लिखा है कि वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसके जीवन का अंत हुआ? तो इसका उत्तर हुमायूं के बारे में लिखा है। अगला क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीन पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों के से गिरने से कारण हुई थी? तो इसका उत्तर हुमायूं की मृत्यु हुई थी दीन पनाह पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने से। क्वेश्चन नंबर 48, किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? तो इसका उत्तर है शेर शाह ने आरंभ की थी। क्वेश्चन नंबर 49, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो इसका उत्तर औरंगजेब के सेना बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। क्वेश्चन नंबर 50, किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो इसका उत्तर ए एल श्रीवास्तव ने। क्वेश्चन नंबर 51, किस इतिहासकार ने अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही को एक धर्म कहा है? तो इसका उत्तर है अबुल फजल ने। क्वेश्चन नंबर 52, औरंगजेब ने जोधा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि, यहाँ पे औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े थे। औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े थे। क्वेश्चन नंबर 53, औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ है, तो इसका मतलब दार उल इस्लाम, दार उल, उल, उल इस्लाम है औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ। क्वेश्चन नंबर 54, इतमाद उद दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो इसका उत्तर है नूर जहां ने बनवाया था। क्वेश्चन नंबर 55, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्यों थी? तो क्या थी? तो कंधार थी। क्वेश्चन नंबर 56, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे थे, तो गोलकुंडा और बीजापुर थे। आईने अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका उत्तर अबुल फजल द्वारा लिखी गई थी। किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया था? तो इसका उत्तर औरंगजेब ने लगाया था। अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का क्या कार्य था? अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का क्या कार्य था? तो इसका उत्तर भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह करना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, शिवाजी के छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलो मुगलों के किलों को स्थानांतरित किया था? तो इसका उत्तर पुरंदर की संधि द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, कौन सा मुगल बादशाह पहले तो अंग्रेजों का कैदी रहा और बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा? तो इसका उत्तर है शाह आलम द्वितीय। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी दक्षिण में किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला था? तो इसका उत्तर है औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की थी? तो इसका उत्तर पंद्रह सौ पचपन छप्पन ईस्वी में की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, किस युद्ध में हुमायूं को मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना मिली थी? तो इसका उत्तर है सरहिंद के युद्ध में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीन पनाह पुस्तकालय की पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी? तो इसका उत्तर हुमायूं की हुई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, दास्तान दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका उत्तर अब्दुल समद द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, किस सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की? तो इसका उत्तर है शेर शाह सूरी ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, किस मुगल बादशाह को वजीर गाजी उद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था? तो शाह आलम द्वितीय ने। क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसलिए मैंने सौ क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन कवर किए, कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? तो दार उल इस्लाम था। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी में क्षमा चाहते हैं, शाहजहाँ आएगा। दिल्ली के लाल किले का निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था और इसे राजधानी बनाया था अपनी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, किस इतिहासकार ने शाहजहाँ के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो इसका उत्तर ए एल श्रीवास्तव ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो इसका उत्तर मोहम्मद शाह रंगीला था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो कंधार थी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? औरंगजेब को। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी? तो लोधी वंश। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। अठहत्तर, बाबर के प्रसिद्ध तुगलुमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था?
तो बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था? तो इसका उत्तर है पानीपत के प्रथम युद्ध में किया था। क्वेश्चन नंबर 79, किस युद्ध में जीतने, जीतने के उपरांत बाबर ने खजाने का मुंह अमीरों, सगे संबंधियों आदि के लिए खोल दिए और इस उदारता के लिए उसे कलंदर की उपाधि दी गई थी? तो इसका उत्तर है पानी, पानीपत का प्रथम युद्ध में। क्वेश्चन नंबर 80, भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो इसका उत्तर है शेर शाह सूरी ने बनवाई थी। क्वेश्चन नंबर 81, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण करवाया, कराया था? तो इसका उत्तर है बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। आईने अकबरी का एक महान ऐतिहासिक कृति किसके द्वारा लिखी गई थी? तो अबुल फजल द्वारा लिखी गई थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 अप्रैल 1556 में किसके बीच हुई थी? तो अकबर और हेमू के बीच हुई थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 अप्रैल 1556 में। क्वेश्चन नंबर 82, दीन इलाही नाम, नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो इसका उत्तर है अकबर द्वारा। क्वेश्चन नंबर 85, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी किस, जिसने बरार को अकबर को सौंपा, वह किस राज्य से संबंधित थी? तो इसका उत्तर अहमदनगर से संबंधित थी। क्वेश्चन नंबर 86, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रा-, प्रारंभ किया था? तो इसका उत्तर है अकबर ने प्रारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर 87, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? तो इसका उत्तर है अकबर के दरबार में थे। क्वेश्चन नंबर 88, मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? तो इसका उत्तर है फारसी थी। क्वेश्चन नंबर 89, सती प्रथा की भारत भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो अकबर था। क्वेश्चन रिपीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर 90, किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो इसका उत्तर, उत्तर है पानीपत का प्रथम युद्ध से। क्वेश्चन नंबर 91, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में पराकाष्ठ को प्राप्त हुई थी? तो इसका उत्तर है जहांगीर के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 92, किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? तो इसका उत्तर है अबुल फजल ने अकबर की जीवन कथा लिखी थी। क्वेश्चन नंबर 93, किस मुगल शास-, शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतु और फलों का विशद विवरण अपनी डायरी में किया है? तो इसका उत्तर है बाबर ने। क्वेश्चन नंबर 94, जहांगीर का मकबरा किसने बनवाया था? तो इसका उत्तर है नूरजहां ने बनवाया था जहांगीर का मकबरा। क्वेश्चन नंबर 95, भारत में अंग्रेजों ने पहला कारोबारी केंद्र कब और कहाँ स्थापित किया था? तो इसका उत्तर सोलह सौ तेरह, तेरह ईस्वी में सूरत में स्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर 96, मुगल काल में किस अंग्रेज के नेतृत्व में व्यापारिक अनुमति प्राप्त करने में सफलता पाई थी? तो इस, उत-, इसका उत्तर है सर थॉमस रो के नेतृत्व में। क्वेश्चन नंबर 97, किस नाम से जहांगीर ने सिक्के जारी करवाए थे? तो निसार नाम से। क्वेश्चन नंबर 98, राज्य की जनता को न्याय दिलाने के लिए जहांगीर ने अपने महल के बाहर किस प्रतीक को लगवाया था? तो इसका उत्तर सोने की जंजीर को लगवाया था। क्वेश्चन नंबर 99, जहांगीर की बेगम नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका उत्तर मेहरुनिसा था, जहांगीर की बेगम नूरजहां का वास्तविक नाम। क्वेश्चन नंबर 100, जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका उत्तर 1627 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 101, जहांगीर का मकबरा कहाँ बनवाया गया था? तो इसका उत्तर लाहौर, लाहौर के निकट सहा-, शाहदरा में। क्वेश्चन नंबर 102, जहांगीर के बचपन का नाम क्या था? तो इसका उत्तर सलीम था। राजगद्दी पर बैठते ही जहांगीर के खिलाफ किसने विद्रोह कर दिया था? जहांगीर का पुत्र खुसरो ने। किसने मुगल, किसने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी थी? तो नीर नूर जहाँ की माँ असमत बेगम ने। क्वेश्चन नंबर 105, मयूर सिंहासन को बनाने वाले कलाकार का नाम क्या था? तो इसका उत्तर बादल का नाम था। शाहजहाँ के समय कौन सी जगह मुगल के हाथ से निकल गई थी? कंधार निकल गई थी। मयूर सिंहासन किसने बनवाया था? शाहजहाँ ने बनवाया था। शाहजहाँ को किसने कैद किया था? तो औरंगजेब ने कैद किया था। शाहजहाँ ने आगरा से अपनी राजधानी कहाँ पर परिवर्तित की थी? तो शाहजहाँबाद, शाहजहानाबाद, पुरानी दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर 110, शाहजहाँ को गिरफ्तार कर कहाँ कैद किया गया था? तो इसका उत्तर उत्तर है आगरा के किले में। शाहजहाँ के दरबार में संस्कृत के कौन से पंडित मौजूद थे? जो कबीर चंद्र आचार्य, सरस्वती और जगन्नाथ पंडित थे। शाहजहाँ की माता का क्या नाम था? तो जोधाबाई नाम था। शाहजहाँ की मृत्यु कैसे हुई थी? तो 8 वर्ष कैद में रहने के बाद हुई थी। ताजमहल का निर्माण कार्य कब शुरू किया गया था? तो 1632 ईस्वी में शुरू किया था, किया गया था ताजमहल का निर्माण कार्य। क्वेश्चन नंबर 115, जहांगीर के सबसे छोटे बेटे शहरयार की शादी किसके साथ हुई थी? तो नूरजहाँ के पहले पति से उत्पन्न पुत्री से हुई थी। क्वेश्चन नंबर 116, उपनिषदों का फारसी अनुवाद किस नाम से करवाया गया था? तो सर ए अकबर के नाम से करवाया गया था उपनिषदों का फारसी अनुवाद। शाहजहाँ ने अपनी बेगम मुमताज महल का मकबरा कहाँ बनवाया था? तो आगरा में बनवाया था। धर्मत का युद्ध किसके बीच हुआ था? दारा और औरंगजेब के बीच हुआ था धर्मत का युद्ध। लाल किला और किला ए मुबारक का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहाँ ने करवाया था। शाहजहाँ के बचपन का नाम क्या था? तो खुर्रम था। शाह, शाह बुलंद इकबाल के नाम से कौन मशहूर था? तो दारा शिकोह था। कवि जगन्नाथ पंडित ने किसकी रचना की थी? तो रस गंगाधर और गंगा लहर की रचना की थी कवि जगन्नाथ पंडित ने। क्वेश्चन नंबर 123, मुमताज महल ने के नाम से मशहूर होने से पहले शाहजहाँ की बेगम को किस नाम से पुकारा जाता था? तो इसका उत्तर अर्जुमंद बानो बेगम के नाम से पुकारा जाता था। क्वेश्चन नंबर 124, शाहजहाँ ने किसकी सहायता से राजगद्दी हासिल की थी? तो इसका उत्तर असाफ खां की सहायता से राजगद्दी हासिल की थी शाहजहाँ ने। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।